हिंदू धर्म में लड्डू गोपाल जी की पूजा घर घर में की जाती है स्री कृष्ण का बाल सवरूप समझ कर लड्डू गोपाल की पूजा की जाती है हाला की लड्डू गोपाल की सेवा और पूजा अर्चना कुछ अलग और खास तरीके से की जाती है घर में लड़ू कोपाल को इस्तापित करना कई तरह से लापकारी माना जाता है उनकी सेवा के कुछ खास नियम होते हैं कहा जाता है कि लड़ू कोपाल को कभी भी घर में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए अगर आप सब परिवार घर से कहीं जा रहे हैं तो अपने लड़ू कोपाल को साथ ले कर जाना चाहिए ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि लड़ू कोपाल को एक बच्चे के सवरूप की तरह माना जाता है इसलिए उनकी देखरेक बिलकुल एक छोटे बच्चे की तरह करनी होती है उन्हें भी एक छोटे बच्चे की तरह कहीं भी अकेले रहने से डर लगता है इसी वज़े से उन्हें कभी भी घर में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए लड्डू गोपाल को एक नन्ने बच्चे की तरह स्नान कराना चाहिए इसके लिए संख का प्रयोग करना चाहिए नहने के बाद पानी को हमेशा तुलसी के पौदे में डाल देना चाहिए लड्डू गोपाल को साफ सुतरे कपड़े पहनाना चाहिए उन्हें चंदन का ठीका लगाना चाहिए और जेवर आधी पहनाना चाहिए लड़ू कोपाल को भोग लगाने के लिए सात्विक भोजन का प्रियोग करें कभी भी खाने में लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं करें लड़ू कोपाल की देखरेक बिलकुल एक बच्चे की तरह करनी चाहिए उन्हें साम को आरती करने के बाद सुला देना चाहिए लड़ू कोपाल की विधी से पूजन करने से पूरा फल मिलता है और आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहती है तो आज के लिए ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ मैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को जाय स्री क्रिश्ना